hello doston, तो स्वागत है आपका मेरे YouTube channel N K classes में। तो चलिए आज समझते हैं क्लास टेंथ के साइंस के इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को, जो हमारे आने वाले 2024 में बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो चलिए आज समझते हैं लेसन फर्स्ट को, जिसका नाम है हमारा रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण। हमने जितने भी क्वेश्चन लिए हैं वो पहले चैप्टर से लिए हैं, जो कि इम्पोर्टेंट हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए, F E two O three plus two A L, ये अभिक्रिया है तो और ये मिलकर क्या बना रही है, A L two O three plus two F E. अब ये पूछ रहा है ये अभिक्रिया कौन सी है, तो हमारे पास चार ऑप्शन हैं, संयोजन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया या विस्थापन अभिक्रिया। तो प्यारे विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा डी, यानी कि विस्थापन अभिक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस गैस की उपस्थित होने पर मैग्नीशियम रिबन का दहन होता है? तो ये बात कर रहा है मैग्नीशियम की, यानी कि मैग्नीशियम को किस गैस की उपस्थिति में जलाया जा सकता है। तो हमारे पास ऑप्शन है carbon dioxide, carbon monoxide, hydrogen या ऑक्सीजन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑक्सीजन। किसी भी वस्तु को जलाने के लिए हमें ऑक्सीजन की उपस्थिति बहुत ज़रूरी होती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दानेदार जिंक पर तनु एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो प्यारे विद्यार्थियों, ये बात कर रहा है दानेदार जिंक की। यदि हम उस पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालते हैं तो उससे कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो हमारे पास ऑप्शन दिए गए हैं, हाइड्रोजन, सल्फर डाइऑक्साइड, क्लोरीन या ऑक्सीजन। तो प्यारे विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हाइड्रोजन गैस। जब हम जिंक पर तनु सल्फ्यूरिक सॉरी तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालते हैं तो उससे हाइड्रोजन गैस निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आयरन की भाप के साथ अभिक्रिया करने पर प्राप्त यौगिक है। तो हमारे पास ऑप्शन दिए गए हैं F E two O three, F E three O four, F E O, F E two O three और F E three O four. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि F E three O four. Next question देखिए, C A O plus H two O मिलकर क्या बना रहा है? सी ए ओ एच टू। अब ये पूछ रहा है ये उपर्युक्त अभिक्रिया कौन सी है? तो इसमें अभिक्रिया हो जाएगी हमारी, पहले ऑप्शन देखते हैं कौन कौन से हैं। पहला ऑप्शन है हमारे पास अपघटन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया या विस्थापन अभिक्रिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा संयोजन अभिक्रिया, क्योंकि दो या दो से अधिक तत्व मिलकर एक ही पदार्थ का सॉरी दो या दो से अभिकारक मिलकर एक नया उत्पाद बनाते हैं। अब ये दो अभिकारक हैं और एक नया उत्पाद बना रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नम वायु में तांबे की बाहरी सतह पर किस रंग की परत चढ़ जाती है? तो ऑप्शन है हमारे पास भूरी, काली, लाल या हरी। यदि हम तांबे को वायु की उपस्थिति में बाहर छोड़ दें या उसको ऐसी जगह छोड़ दें जहां पर नमी बनी रहती है तो वह उस पर हरे रंग की परत चढ़ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से जिंक का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो ये बात कर रहा है जिंक यानी कि जस्ते की, तो जस्ते या जिंक का प्रतीक चिन्ह क्या है? ऑप्शन है हमारे पास J A, Z O, Z N या जेड आई। तो इसका प्रतीक चिन्ह होता है जेड एन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? तो हमारे पास ऑप्शन है C A C O three, C A two C O three, C A C O two, C A C O. तो इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि calcium carbonate, C A C O three. Next question देखिए, सल्फ्यूरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो ये बात कर रहा है सल्फ्यूरिक अम्ल, तो हमारे पास चार ऑप्शन है। एस पहला option H two S O four, second option H three S O four, C option H two S O two और डी ऑप्शन है हमारे पास एस एच ओ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि H two S O four, sulphuric अम्ल का रासायनिक सूत्र है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिना बुझे हुए चूने की अभिक्रिया किसके साथ कराएं कि वह बुझा हुआ चूना बन जाए? यानी कि ये बात कर रहा है बिना बुझे हुए चूने की, यदि हमें उसको बुझा हुआ चूना बनाना है तो उसकी अभिक्रिया किसके साथ करानी है हमें? तो इस ऑप्शन है हमारे पास जल, मैग्नीशियम, जिंक या कॉपर। तो हमें बिना बुझे हुए चूने को बुझाने के लिए उसमें जल मिलाना होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। धन्यवाद क्लास।